हेलो अस्सलाम Sarwaich Encyclopedia में आपको खुशामदीद कहते हैं कैंडिडेट्स। हम Mathematics के Basics कर रहे हैं जिसमें हमने मेजरमेंट्स का टॉपिक स्टार्ट कर दिया है। पिछले लेक्चर में आपको मैंने बताया था कि किलोमीटर की कोई वैल्यू हो तो आपको उसको मीटर में कैसे कन्वर्ट करना है। हम इस लेक्चर में सीखेंगे कि अगर मीटर में मिली मिली हो कोई भी हमें वैल्यू तो हम उसको सेंटीमीटर में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल Sarwaich Encyclopedia को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और, और अगर पेड ग्रुप्स में ऐड होना चाहते हैं किसी भी टेस्ट के हवाले से और Mathematics के लेक्चर्स के हवाले से तो आप हमारे व्हाट्सअप के नंबर पर राब्ता करके ऐड हो सकते हैं। चलते हैं लेक्चर की तरफ। तो हमारा आज का टॉपिक है, देखें मीटर्स को हमें कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर्स में। पहले मैंने आपको बताया था कि सबसे बड़ा जो यूनिट होता है वो किलोमीटर होता है, उसके बाद मीटर, उसके बाद सेंटीमीटर आते हैं, ठीक है। तो एक मीटर जो होता है, एक मीटर को अगर हंड्रेड पार्ट्स में डिवाइड किया जाए तो उसको हम कहते हैं सेंटीमीटर, ठीक है। एक मीटर को अगर हम हंड्रेड पार्ट्स में डिवाइड कर दें तो वो सेंटीमीटर के बराबर हो जाता है। तो देखें there are hundred centimetres in a metre. तो एक मीटर में कितने होते हैं? हंड्रेड सेंटीमीटर्स होते हैं। क्या? हंड्रेड सेंटीमीटर एक मीटर में होते हैं। मतलब जो मीटर होता है वो अगर हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो एक पार्ट होगा आ, सेंटीमीटर, ठीक है। हंड्रेड पार्ट्स में से एक अगर हम ले लें तो वो सेंटीमीटर होगा। तो ये एक मीटर में कितने हो गए? हंड्रेड सेंटीमीटर्स। तो कोई भी वैल्यू अगर आपको मीटर में दी जाती है तो जैसे हमने पिछले लेक्चर में हम क्या था, किलोमीटर को जब हम मीटर्स में कर रहे थे तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर रहे थे। इसमें हम क्या करेंगे, कोई भी अगर मीटर में वैल्यू दी गई है और आपको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो आप क्या करेंगे, उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। हंड्रेड से इसलिए क्योंकि एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर्स होते हैं। तो कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे और उसके बाद हम एक्टिविटी भी करेंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाए। लास्ट में आपको एक्सरसाइज दी जाएगी और एमसीक्यू दिया जाएगा, वो आप मुझे हल करके भेज दें, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल है, देखें इधर ही बुक में दिया गया है, convert six metres into centimetres. Value किस में दी गई है? मीटर्स में दी गई है। हमें किस में करना है? सेंटीमीटर्स में कन्वर्ट करना है। हमें पता है एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर्स होते हैं, तो हम क्या करेंगे, सिक्स जो है उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। जब हम सिक्स को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो किस में मिल जाएगी हमें? सेंटीमीटर्स में वैल्यू मिल जाएगी। देखिए सिक्स को हमने मल्टीप्लाई किया हंड्रेड से तो क्या हो गया? सिक्स हंड्रेड। तो सिक्स हंड्रेड ये क्या हो गया? सेंटीमीटर्स। क्योंकि एक मीटर में हंड्रेड थे तो हमने इसलिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। Convert twenty metres into centimetres, ये भी इसी तरीके से होगा। ट्वेंटी को हमने क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है हंड्रेड से। तो ट्वेंटी को जब हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा? टू थाउजेंड सेंटीमीटर्स, ठीक है। तो ट्वेंटी मीटर्स में कितने होते हैं centimetres? Two thousand centimetres. Value कोई भी हो, आपको जस्ट क्या करना है, अगर आपको मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो आपको क्या करना है कि मल्टीप्लाई कर देना है हंड्रेड से। याद रहे मीटर को सेंटीमीटर में करना है, ऐसे नहीं कि आपको सेंटीमीटर को अगर कन्वर्ट करना हो मीटर में तो ऐसे नहीं होगा, फिर वो उसका अलग तरीके का है, वो आगे हम सीखेंगे। लेकिन अगर मीटर को आपको सेंटीमीटर में करना है तो फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है।
तो एक एक्टिविटी दी गई है बुक में, वो आपको हल करा देता हूँ। इसी जैसे एग्जाम्पल है वैसे ही होगी। नाइन मीटर्स से नाइन मीटर्स की वैल्यू हमें बतानी है सेंटीमीटर्स में कितनी होगी। एक एग्जाम्पल आपके लिए दिया भी गया है। फाइव मीटर्स कितने होते हैं, फाइव को मल्टीप्लाई कर दिया हंड्रेड से तो फाइव हंड्रेड हो, हो गए सेंटीमीटर। इसी तरीके से नीचे वाले होंगे सारे। तो अगर नाइन मीटर्स को हमें कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर्स में, तो मैं क्या करूँगा, नाइन को मल्टीप्लाई कर दूंगा हंड्रेड से। किससे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो नाइन मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कितने होते हैं, नाइन हंड्रेड। तो ये हो गया नाइन हंड्रेड सेंटीमीटर्स। तो नाइन मीटर्स में कितने होंगे, नाइन हंड्रेड Centimeters. एटीन मीटर से एटीन मीटर्स को मैं किससे मल्टीप्लाई करूं, एटीन को मुझे मल्टीप्लाई कर देना है हंड्रेड से। ठीक है, जब हंड्रेड से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया तो आंसर क्या आएगा इधर देखें, एटीन हंड्रेड, एटीन हंड्रेड Centimeters. उसके बाद देखें फोर्टी फाइव Centimeters और मीटर से फोर्टी फाइव Meters को मैंने क्या मल्टीप्लाई करूँगा हंड्रेड से, तो हमें सेंटीमीटर की वैल्यू मिल जाएगी। Forty five multiply by hundred, ठीक है, क्या वैल्यू मिलेगी, फोर्टी फाइव हंड्रेड या फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे आप उसको कह सकते हैं। ठीक है, तो four hundred, four thousand five hundred centimetres होते हैं फोर्टी फाइव Meters में। इसके बाद सिक्सटी Meters, सिक्सटी को मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा हंड्रेड से। वैल्यू कोई भी हो आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना है सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए। सिक्सटी को जब हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितने हो गए, सिक्स थाउजेंड, ये सिक्स थाउजेंड Centimeters. एटी सेवन को जब मैंने मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से, एटी सेवन को क्या करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या हो जाएगा, एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड Centimeters. ये सारे देखें वैल्यूज़ कन्वर्ट हो चुके हैं। जस्ट आपको कोई भी वैल्यू अगर मीटर में दी गई है, आपको ध्यान में रहे कि ये मीटर को हमें कन्वर्ट कर रहे हैं सेंटीमीटर में। मीटर को जब आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। जब हम किलोमीटर को हम मीटर में कन्वर्ट कर रहे थे तो उसमें हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर रहे थे, लेकिन मीटर को जब आप सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक मीटर में हंड्रेड Centimeters होते हैं। ये भी आप ध्यान में रहें, ठीक है चीज़। One metre is equal to hundred centimetres, ये आपको ये चीज़ याद रखें हमेशा। और किलोमीटर में कितने होते हैं, वो पिछले लेक्चर में हमने सीखा था, वन किलोमीटर में होते हैं थाउजेंड Meters, ये भी आपको ध्यान में रखनी है चीज़ें दोनों। ये आप पिछले लेक्चर में भी मैंने समझाया था, ठीक है। तो ये एक पॉइंट है, ये आपको हमेशा याद रहनी चाहिए। कन्वर्ट कैसे होगा, मीटर को सेंटीमीटर में हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने पड़ेगा। जस्ट एक एमसीक्यू आपके सामने आ रहा है, वो आपको इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताएं। और जो व्हाट्सएप के ग्रुप के मेंबर्स हैं, पेड ग्रुप्स के मेंबर्स, उनको एक एक्सरसाइज दी जा रही है, वो मुझे कंप्लीट सॉल्व करके भेज दें जल्दी। तो आप अपना ख्याल रखिएगा, मेरे चैनल Sarwaich Encyclopedia को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में हम कुछ और करना, करना सीखेंगे। तो आप अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।